आईक्यू लेवल के अनुसार दुनिया में दो तरह के लोग पाए जाते हैं, एक होते हैं deontology, एक होते हैं teleology. Deontology का हिंदी होता है नियमवाद। ये लोग कहते हैं कि काम हमेशा नियम के अनुसार होना चाहिए। और teleology का हिंदी होता है परिणामवाद। ये लोग कहते हैं कि काम वैसा होना चाहिए जिसका रिजल्ट अंत में अच्छा हो। एग्जाम्पल से समझिए, एक मरीज एक महीने से बेड पे लेटा हुआ है और चौबीसों घंटा दर्द से चिल्लाते रहता है। एक दिन वो डॉक्टर से कहता है कि प्लीज़ डॉक्टर मुझे इंजेक्शन दे करके मार दीजिए, क्योंकि मैं ठीक तो होने वाला हूँ नहीं, हमेशा दर्द से चिल्लाते रहता हूँ, इस दर्द से मुझे मुक्ति मिल जाएगी और मेरे घर वालों को भी मुक्ति मिल जाएगी, मुझसे लाखों रुपये मेरे घर वाले लगा चुके हैं, प्लीज़ मुझे मार दीजिए। तो यहाँ पे मेडिकल रूल कहता है कि कोई भी डॉक्टर किसी भी मरीज की हत्या नहीं कर सकता। तो अगर डॉक्टर deontology वाला होगा, नियम को मानता होगा, तो वो उसकी हत्या नहीं करेगा। अगर डॉक्टर रिजल्ट को अंत में अच्छा देखता होगा तो वो उसकी हत्या कर देगा, क्योंकि हत्या कर देगा तो रिजल्ट अच्छा होगा, उसकी भी मुक्ति मिल जाएगी और घर वालों को भी मुक्ति मिल जाएगी। और एक एग्जाम्पल देखिए, एक आदमी भागते भागते आया और आपके घर में आकर छुप गया और बोलने लगा प्लीज़ मुझे बचा लीजिए, मेरे पीछे गुंडे पड़े हुए हैं। गुंडे आए आपके दरवाजे खटखटाए, आप आए बाहर, गुंडे बोले इस आदमी को आपने देखा है? आपने बोला नहीं, इस आदमी को मैं नहीं देखा हूँ। गुंडे चले गए। तो आपने यहाँ पे झूठ बोला क्योंकि आपने रिजल्ट को देखा कि रिजल्ट अच्छा होगा, उस आदमी की जान बच जाएगी, तो आप teleology हुए। लेकिन गुंडे आते और बोलते आपने इसे देखा है? तो आप बोलते हाँ हाँ मैं इसे देखा हूँ, वहीं पे छुपा है, पकड़ लीजिए। आप तो साढ़े सत्यवादी इंसान है, नियम के पालने वाले, आप कभी झूठ नहीं बोलते, और उसको पकड़वा दिए, उसको वो लोग मार दिए। और फिर बोलने लगे कि आपने तो मर्डर करते हुए देख लिया, मुझे आपको भी मारना होगा, तो आपको भी उड़ा दिए। तो आप दोनों आदमी की जानें चली गई। किसके चक्कर में? नियम के चक्कर में, नियम के पालन के चक्कर में आपने झूठ नहीं बोला और दोनों आदमी की जान चली गई। अब क्रिटिकल सिचुएशन वाला एग्जाम्पल देखिए, एक लड़का का आज ही आईएएस का इंटरव्यू है, अगर वो इंटरव्यू दे देता है तो 100% गारंटी है कि वो आईएएस बन जाएगा। तब तक हॉस्पिटल से डॉक्टर फ़ोन करता है कि आपकी माँ बीमार है, अगर आप अभी आ जाएंगे तो आपकी माँ 10 दिन और जी सकती हैं, अगर नहीं आएंगे तो आपकी माँ कल तक मर जाएंगी। तो लड़की के पास दो ऑप्शन है, अगर वो जाएगा तो आईएएस नहीं बनेगा, अगर नहीं जाएगा तो आईएएस बन जाएगा। और लड़की का ये दोनों ऑप्शन बहुत ही इम्पोर्टेंट है। अब वो कौन सा ऑप्शन को चूज करेगा? तो अगर वो लड़का teleology को मानता होगा तो सोचेगा किस ऑप्शन का रिजल्ट अंत में अच्छा होगा, उस ऑप्शन को वो चूज करेगा। तो किस ऑप्शन का रिजल्ट अच्छा होगा, वो आईएएस बन जाए, ये रिजल्ट उसके लिए अच्छा है, क्योंकि अगर वो घर आ जाता है तो उसकी माँ तो 10 दिन बाद फिर मर ही जाएंगी।
आज मरे या दस दिन बाद मरे, मरना तो फिक्स है। तो वो अगर घर आ जाता है तो उसको आईएएस भी हाथ से चला जाएगा और माँ भी हाथ से चली जाएंगी, तो ये वाला ऑप्शन उसके लिए ठीक नहीं है। और एक एग्जाम्पल देखिए, एक लड़की बहुत ही जिद्दी आदमी थी, नियम के मानने वाली एकदम पक्की थी और वो रूटीन बना के रखी थी कि मुझे चार बजे उठ ही जाना है। एक दिन क्या हुआ कि वो शादी में से तीन बजे रात को आई और चार बजे भोर में उठ गई और छः बजे ऊपर ही उठ गई, क्योंकि उसकी नींद तो पूरी हुई नहीं थी, ऐसे ऐसे चल रही थी, गिर गई, सर फट गया और ऊपर ही उठ गई। मानते रहिए deontology को। देखिए, किसी भी समाज में पचहत्तर परसेंट ऐसे लोग होते हैं जिनका आईक्यू लेवल सामान्य होता है और 25 परसेंट ऐसे लोग होते हैं जिनका आईक्यू लेवल सामान्य से ज़्यादा होता है और उन लोगों में सोचने की क्षमता भी बहुत ज़्यादा होती है। तो वो लोग हमेशा रिजल्ट को देखते हैं और teleology होते हैं। और पचहत्तर परसेंट जो लोग होते हैं वो सोचते ज़्यादा नहीं है, जो नियम बना दिया गया है उसी को मानते हैं और वो लोग deontology होते हैं। वो लोग सोचते हैं कौन सोचने जाएगा, जो नियम है उसी पे चलो, एकदम मस्त है।